nagpur में कोरोना के बढ़ते संक्रमितों के बीच मनपा प्रशासन फिर से एक बार सक्रिय हो गया है। अतिरिक्त आयुक्त राम जोशी ने बैठक लेकर स्वास्थ्य विभाग को कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग और ट्रेसिंग बढ़ाने के निर्देश दिए हैं।
जहां भी कोरोना पॉजिटिव मिल रहे हैं, इस इलाके में प्रशासन का ज्यादा ध्यान है। इतना ही नहीं, लक्षण दिखने पर कोविड जांच कराने की अपील प्रशासन ने की है। मनपा के सैंतीस दवाखानों में कोविड जांच की सुविधा उपलब्ध कराई गई है। बैठक में मनपा के चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर नरेंद्र बहिरवार, अतिरिक्त चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर विजय जोशी, संक्रामक रोग अधिकारी doctor Govardhan Navkhare, doctor Shubham Mangate, doctor Sagar Naidu, doctor Vijay Joshi आदि उपस्थित रहे। जोशी ने कहा कि कोरोना संक्रमण के फैलाव के खतरे को देखते हुए अभी से ही प्रशासन को मुस्तैद रहना पड़ेगा। हल्के लक्षण दिखने पर तत्काल जांच कराएं। पॉजिटिव आने पर मरीज के साथ ही उनके रिश्तेदार व उनके संपर्क में आए लोगों की जांच करें ताकि संक्रमण के फैलाव को रोका जा सके। सभी सरकारी व निजी अस्पतालों में पॉजिटिव आए मरीजों की जानकारी देने की जरूरत है। INBCN news के लिए राजकुमार मोड़ के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।